नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम हम आपको बता रहे हैं UGC NET दिसंबर 2018 के लिए Admit Card जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के वेबसाइट से प्राप्त हो रहा है, डाउनलोड किया जा सकता है। हमने यहाँ पर एक प्रवेश पत्र Admit Card जिनको प्राप्त हो गया है उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। ध्यान रखिएगा कि हम जो है यहाँ पर केवल आपको एक जागरूक करने के लिए ही ये विनय यादव जी का Admit Card है जो हमारे यूट्यूब चैनल के एक जागरूक सब्सक्राइबर हैं। ये इनका जो है डाउनलोड हो चुका है। ये पॉलिटिकल साइंस में इस बार जो है नेट जेआरएफ में बैठ रहे हैं और इनको रिपोर्टिंग टाइम जो है, रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पर 21/12/2018 को एग्ज़ाम है पॉलिटिकल साइंस का और एक बजे रिपोर्टिंग टाइम दिया हुआ है। यहाँ पर गेट क्लोजिंग दिया हुआ है दो बज के पंद्रह पी एम, यानी कि एक बजे पहुँचना है, सवा एक बजे के पहले पहुँचना है, यानी कि रिपोर्टिंग टाइम एट सेंटर एक पी एम को है पॉलिटिकल साइंस वालों का और गेट क्लोजिंग हो जाएगा दो बज के पंद्रह मिनट पर। यहाँ पर इसका इसका जहाँ पर वेन्यू दिया हुआ है, कहाँ पर एग्ज़ाम होगा, जैसे यहाँ पर पूरा एग्ज़ाम के बारे में दे दिया है, जहाँ आपने सेंटर डाला होगा उस सेंटर के हिसाब से, जैसे ये राजस्थान का है, अलवर अलवर के राजस्थान में जो सेंटर दिया हुआ है उनको ये इस तरह से दिया हुआ है। और इसका जो 21/12/2018 को है सेकंड शिफ्ट में होगा, यानी कि पेपर फर्स्ट में ढाई बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक एक घंटा का होगा। ध्यान रखिएगा, पेपर फर्स्ट एक घंटे का है, ढाई बजे से साढ़े तीन बजे तक पचास प्रश्न बनाना है, हंड्रेड मार्क्स का होगा। और सेकंड पेपर जो है चार बजे से लेकर छः बजे तक, यानी कि दो घंटे का होगा। आपको जो है ध्यान रखना है। ये फोटोग्राफ ये फोटोग्राफ देखिए, यहाँ पर बैकग्राउंड रेड कलर था, थोड़ा सा दूसरे टाइप का कलर का है, बैंगनी कलर का है, तो लेकिन उसके बावजूद भी इसको इस बार एक्सेप्ट किया गया है। यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, इसको ज़रूर पढ़ना चाहिए, प्रत्येक व्यक्ति को पढ़ना चाहिए। ये ये Admit Card जो है केवल प्रोविजनल है, पहली बात तो आपको समझना है, ये प्रोविजनल दिया हुआ है, ठीक है। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है कि ये जो दिया हुआ है, the admit card is provisional subject to the eligible candidates given the information bulletin. जो बुलेटिन में जो जो चीज़ें कंडीशन दिया हुआ है एलिजिबिलिटी, वो उसी के अनुरूप जो है Admit Card आपको दिया गया है। ये केवल जो है प्रोविजनल है, इसको आप अंतिम न माने। और आपको जो है कुछ चीज़ें बताया गया है, admit card downloaded from NTA website A four size paper में, passport size photograph same as uploaded with the online application form, जैसे आपने एप्लीकेशन में दिया हुआ था उसी हिसाब से फोटो निकला हुआ है। यहाँ पर कह रहा है any one of the original valid photo identification proof. यहाँ पर आपको जो है परीक्षा हॉल में PAN card, driving licence, voter ID, password, Aadhaar card, कोई भी ई आधार हो, राशन कार्ड हो, कम से कम एक जो आपको आई कार्ड ले जाना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो है जो हैंडीकैप्ड बच्चे हैं उनके लिए जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा जो सर्टिफिकेट जारी किया गया है उसको ले जाना पड़ेगा। No candidate will be allowed to enter the examination centre without identity verification. आपके बिना आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के बिना आपको एग्जामिनेशन सेंटर में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। आप कभी भी ये ना सोचें, कभी भी ये ना सोचें कि मैं भूल गया, मेरे मेरे बैग में पड़ा हुआ था, पर आप प्रवेश पत्र के साथ में उसकी कॉपी को रख लें, एक आइडेंटिटी कार्ड को रख लें। Candidate are not allowed to carry on personal belonging including electronic device, mobile phone, other material listed in the information bulletin to the examination center. Examination officer will not be responsible for uh, safe keep keep of personal belonging. Pen, pencil, black paper, sheet for rough work will be provided in the examination hall room. देखिए, आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है कि पेन, पेंसिल और ब्लैक पेपर सीट आपको एग्जामिनेशन हॉल में रूम में ही जो है प्रोवाइड कराया जाएगा। कई लोगों के मन में ये एक भ्रम था कि वहाँ पर हम जब मैथमेटिक्स को सॉल्व करेंगे या कोई चीज़ को सॉल्व करना होगा तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, कंप्यूटर में तो सॉल्व नहीं हो सकता। लेकिन आपको जो है पेपर शीट एग्जामिनेशन हॉल में या एग्जामिनेशन रूम में दिया जाएगा। Candidate must write their name and roll number at the top of the sheet. आपको जो कोरा कागज़ दिया जाएगा उसके ऊपर में आपका रोल नंबर, नाम और उसको जो है लिखा जाना पड़ेगा। Must return the sheet to the invigilator before leaving the examination hall room. और जो कागज़ आपने रफ वर्क के लिए यूज किया है उसको वापस करना पड़ेगा। Candidate should take their seat immediately after opening the examination hall. जैसे एग्जामिनेशन हॉल का ओपनिंग होगा वैसे आप अपने सीट पर जो है बैठ जाना चाहिए। They can log in, read instruction, और उसके बाद में आपको लॉग इन कर सकते हो और जो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है उसको आप पढ़ सकते हो। Before the commencement of examination, examination प्रारंभ करने के पहले आपको जो है कुछ इंस्ट्रक्शन दिया होगा, निर्देश दिया होगा, उसको आपको पढ़ना है, आपको लॉगिन करना है। Candidate will not be permitted to leave the examination room hall before the end of examination. जब तक एग्जामिनेशन समाप्त नहीं होगा उसके पहले एग्जामिनेशन हॉल से आपको जो है जाने की अनुमति नहीं दिया जाएगा। After the completion of the examination candidate should hand over their admit card. आप अपने Admit Card को हाथ में लेकर जा सकते हैं। Rough sheet and pen pencil to the invigilator on duty. और ये इन्विजिलेटर का ड्यूटी है कि जो आपने रफ वर्क किया हुआ है और आपने जो पेन पेंसिल दिया हुआ है वो जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन्विजिलेटर उसको वापस ले लेगा। Candidate must enter required details in the attendance sheet in legible legible handwriting, put their signature and paste the photograph at the appropriate place. यहाँ पर जो है आपको जो है थंब इम्प्रेशन भी लिया जाएगा, जो भी चीज़ें प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को आपको अपनाना पड़ेगा। साथियों, आपके लिए ये एक हमने जो है जानकारी पहुंचाने के नाम पर जो है हमने इस Admit Card को जो है आपको प्रस्तुत कर रहे हैं। मैं विनय यादव जी को धन्यवाद देता हूं कि इन मेरे रिक्वेस्ट को उन्होंने स्वीकार किया और मैं हालांकि विनय यादव जी के नाम को जो है मैं यहाँ पर जो है छिपा दूंगा, फ़ोटो को भी हो सकता है मैं छिपा दूंगा। यदि विनय यादव को कोई प्रॉब्लम ना हो, यदि प्रॉब्लम होगा तो मुझे बता सकता है वो, अन्यथा स्थिति में आपका जो है मैंने जो है I card को जो है Admit Card को जो है मैंने यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन के लिए आपको जो है मैं दे रहा हूँ। Thank you.